हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Adarsh Sr. Sec School की ऑनलाइन क्लासेस में। तो आज हम करेंगे फूड प्रिपरेशन बाय प्लांट, कि पौधे अपना भोजन कैसे तैयार करते हैं। फूड प्रिपरेशन बाय प्लांट। तो इसमें हम देखते हैं सबसे पहले plant are only living things that prepare their food in the sunlight by using water, carbon dioxide and mineral. Plant क्या है? पौधे ही एक ऐसी संजीव वस्तु है जो अपना भोजन सनलाइट यानी सूर्य के प्रकाश से, पानी से और कार्बन डाइऑक्साइड जो एक गैस होती है और मिनरल खनिज पदार्थ जो कहाँ से लेते हैं, जड़ों से लेते हैं, इनसे अपना भोजन तैयार करते हैं। क्या है? पौधे ही एक ऐसी संजीव वस्तु है जो अपना भोजन बनाने के लिए सूर्य के प्रकाश का, वाटर का, जल का, कार्बन डाइऑक्साइड और मिनरल यानी खनिज पदार्थ का प्रयोग करते हैं। देखो ये बनाते कैसे भोजन, देखो किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, एक बार फिर देख लो। पौधे भोजन बनाने के लिए सनलाइट आती है, carbon dioxide, water, mineral. Sunlight, water, carbon dioxide, mineral, चार चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है उनको अपना भोजन बनाने के लिए। आगे पढ़ते हैं, leaves carry out the preparation of food. पौधे अपना भोजन कहाँ बनाते हैं? अपनी पत्तियों में बनाते हैं। पौधे अपना भोजन कहाँ बनाते हैं? अपनी पत्तियों में। Leaves carry out the preparation of food, पौधे अपना भोजन पत्तियों में तैयार करते हैं। पत्तियों में क्या होता है, कैसे बनाते हैं? The process in which the green leaves make food is called photosynthesis. पौधे अपना भोजन, हाँ, फोटोसिंथेसिस उस प्रक्रिया का नाम है जिससे हरे पौधे यानी ग्रीन लीव्स यानी हरे पौधे अपना भोजन बनाते हैं। उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस नाम दिया गया है कि जिस प्रक्रिया द्वारा हरे पौधे अपना भोजन बनाते हैं उस प्रक्रिया को नाम दिया गया है एक, जिसको बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण, इंग्लिश में बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। फोटो का मतलब क्या होता है? फोटो का मतलब होता है सनलाइट। इसमें जो फोटो है ना, फोटो, फोटो इसमें इसका मतलब होता है सनलाइट। तो सनलाइट के कारण भोजन बनाते हैं, इसलिए इसको नाम दिया गया है photosynthesis. Leaves are the food factories of plant. Leaves are the, leaves क्या है? फूड फैक्ट्री है प्लांट की। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भोजन बनता है पत्तियों में, इसलिए उनको नाम क्या कहते हैं? फूड फैक्ट्री कह देते हैं, या फिर क्या बोल देते हैं, किचन भी बोल देते हैं प्लांट का। जैसे किचन में हम खाना बनाते हैं ना, ऐसे ही पौधा अपना खाना कहाँ बनाता है? पत्तियों में बनाता है, तो इसको भी पौधे का किचन बोल देते हैं। और फूड फैक्ट्री भी बोल देते हैं क्योंकि ये अपना खाना ही बनाता है, फैक्ट्री है पौधे की। तो पार्ट्स इन्वॉल्व इन फोटोसिंथेसिस, कि फोटोसिंथेसिस में कौन कौन से पार्ट इन्वॉल्व होते हैं, क्या क्या काम होता है किस पार्ट का।
Leaves are the most important part of plant as they carry out the process of photosynthesis. जो पौधे की पत्ती है वही सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है पौधे का, क्योंकि वहाँ पे एक फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है। फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होने का मतलब है कि वहाँ पे भोजन बनता है। तो पौधे का जो प्लांट है, जो पत्ती है, वही सबसे, यानी लीव्स है, वही सबसे महत्वपूर्ण भाग है। रूट्स अब्जॉर्ब वाटर। अब ये जो चार चीज़ें बताई थी आपको, तो वो पौधा चार चीज़ें कैसे लेगा वो देखते हैं। Roots absorb water and mineral from soil, ठीक है। तो पौधा अपना जड़ से क्या लेता है, जड़ों से लेगा अपना यहाँ पे वाटर और मिनरल लेगा, खनिज पदार्थ। Stem carry carries the mineral and water to leaves. और पौधा यहाँ से क्या लेगा, जड़ों से जो ले लिया उसने, तो वो जो ये स्टेम है, जो तना होता है बीज का भाग ये, तो इससे वो भोजन यहाँ सारे पहुँचाता है, इस पत्ती में, इस पत्ती में, फलों में, फ्रूट में, फ्लावर्स में, हर जगह। तो ये स्टेम का काम यही होता है कि जो इस सभी भागों में भोजन पहुँचाना, ठीक है, पानी और जो मिनरल पहुँचाना। लीव्स टेक कार्बन डाइऑक्साइड, और पत्तियाँ क्या लेती है, कार्बन डाइऑक्साइड लेती है हवा से, from air and energy from the sun to make food. और क्या लेती है, एनर्जी लेती है किससे, सन से, sunlight. Sunlight is necessary for photosynthesis. Sunlight क्या है, नेसेसरी है फोटोसिंथेसिस के लिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो क्या करता है पौधा, एक बार सुन लो दोबारा। क्या करता है, पौधे को चार चीज़ें चाहिए फोटोसिंथेसिस करने के लिए। पहली चाहिए सनलाइट होनी चाहिए, दूसरी चाहिए उसको कार्बन डाइऑक्साइड, फिर उसको चाहिए वाटर और मिनरल। अब वो वाटर और मिनरल तो कहाँ से लेगा, भूमि से ले लेता है, जड़ों से, ठीक है। और स्टेम का काम क्या होता है, उन जो मिनरल है और पानी है उसको पत्तियों में पहुंचा देना। और, और पत्तियां एक काम और करती है, क्या लेती है, हम जैसे सांस लेने के लिए ऑक्सीजन लेते हैं ना बेटा, तो उसी प्रकार पत्तियां सांस लेने के लिए, पेड़ सांस लेने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का लेते हैं, प्रयोग करते हैं। तो वो कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियां ले लेती है। अब बचा क्या, सनलाइट। तो सन तो होता ही है ऊपर, तो वहाँ से वो सनलाइट ले लेती है। तो ये चारों चीज़ें मिलके पत्तों में इकट्ठी हो जाती है। फिर यहाँ पे क्या करती है, ये अपना भोजन बना लेती है और ये भोजन सारे भाग में पहुँच जाता है। तो इसी प्रकार पौधा अपना भोजन बनाता है, ठीक है, समझ गए ये। हाँ, एक बात और, पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। हम उल्टा करते हैं, हम ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। ओके।